एपिजोड 115 के शिर्वात मेंकी बे निहात पापा से होती है जहां मेंकी बे निहात पापा से केती है ननी चीरिया आखिर उड़ जाएगी निहात तो निहात पापा केते हैं हाँ हमारी बेटिया कितने जल्दी बड़ी हो गई है ना पता ही नहीं चला पता नहीं हम उनकी शा उसका नाम मतलो मेरे सामने उसके बदले वो तुम्हारे शादी का ब्रेसलेट लेकर चला गया था वो सिर्फ मुझसे तीन मिनिट बड़ा है पर वो कितना सेलफिश है वो तो मेरी बेटियों के पैदा होने पर उन्हें देखने तक नहीं आया तो मेरी के बेटियों की शादी हो रही है ये तो उन्हें बताना ही पड़ेगा न ऐसा केकर मेरी मिताद भाई को फोन लगाती है पर मिताद भाई फोन पर मेरी को भाव नहीं देता है और उसका फोन काड़ देता है तो निहात पापा कहते है देखा मैंने कहा था न वो सिल्फ करूणी है तो यह सुनकर लैला को साप सुंग जाता है तो सनिम कहती है मां में जैन के साथ लंज पर जा रही हूँ सब्म कर n कोई शादी कोई शादी नहीं हो रही है मेरा और अस्मान का बिरेक अप हो गया है तो यह सुनकर की पापा disp रॉक हो जाते हैं तो लाइला केती है सबकुछ हमने आकर किया था काफी इसलिए मुझे ये रिष्टा तोड़ना पड़ा आप मुझसे नाराज तो नहीं है न तोनिहाथ पापा केते नहीं बेटा तुमसे कोई नाराज नहीं है फिर मेकज़ केती है अच्छा हुआ ये सब श जुनकर आयान केती है क्यों भाई क्या हुआ तो उस्मान केता है हम एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं आयान तो आयान केती हैं कोई बात नहीं भाई जो कुछ भी हुआ उसे आप भूल जाओ मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी ऐसा केकर आयान उसमान को गले लगा लेती है फिर सेन इगित और हुमा पर शिफ्ट होता है जहां हुमा येगित से कहती है पोलेन तो जा रही है मैं उसे बहुत मिस करूंगी पोलेन ने बहुत जल्दी गीवब कर दिया बेटा तो येगित कहता है वो और करती भी क्या जान ने सनेम को प्रपोस कर दिया तो हुमा कहती है ह तो काफी बेचारी सी है जान उसे जल्दी छोड़ देगा मुझे तो ऐसा लगता है फिर बेचारी सनेंव को क्या होगा तो यह गित कहता है हां मुझे भी जान सनेंव के लिए ठीक नहीं लगता है इसा यहां से इन जान और सभ्षिफ्ट होता है जहां सनिम कहती है पता है मैं रिंग पर मुझ रखकर सो गई थी सुबह तक तो मेरा मुझ पूरा सूझ गया था तो जान केता हैं तो क्या तूमने वो रिंग उतार दे सनिम तो सनिम के तिये, नहीं मैं वो रिंग कैसे उतार सकती हूँ, वो मेरी जान की है, तो जान के तार, सनिम मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, ओफिस में, घर में, हर जगा पर, इसलिए प्लीज तुम एजेंसी जोइन कर लो, तो सनिम के तिये, नौट पॉसीबल, वो बुक स्टोर मेरा सपना है जान, तो जान के तार, वो एगित अच्छा है, सनिम वो अच्छा आदमी नहीं है, वो देखना जरूर तुम्हारे साथ कुछ ना कुछ करेगा, तो सनिम के तिये, नहीं जान, एगित ऐसा नहीं है, अगर उसने ऐसा कुछ किया, तो मैं ही पड़ता इसा केकर ये गेट सनेम को लिखी हुई अपनी चिठी ड्रॉर में डाल देता है फिर सीन सनेम पर शिफ्ट होता है वो जान से कहती है मुझे सिंपल वीडिंग चाहिए पर आपकी और मेरी माँ ये होने नहीं देगी तो जान कहता है ये क्यों न हम इंडियन वेडिं तो जान कहता है तुम फिकर मत करो सनेम ठीक हो जाएगा फिर सीन नीहात पापा और मेलके बे पर शिफ्ट होता है जहां मेलके बे लायला का टेंशन ले रही होती है इतने में ही पूरे मोहली की बुड़ी लड़किया मेलके बे के शॉप पर आती हो और कहती है अरे लायला अपनी अंगोटी फेक दी और सेनिम ने पहन ली अगर तुमने लाला के लिए वेडिंग ड्रेस करीदा होगा तो वो भी तुम सेनिम को पहना देना ऐसा होने से वो ड्रेस वेस्ट नहीं होगा तो मेली हाथ कहती है मैंने इन लोगों को कुछ नहीं बताया मेलके वे आई स्व फटर भड़क जाते है तो वो बुझी वहाँ से भाग जाती है पिर उनकी जाते ही निहाथा पपा मिलके वे से कहते क्या तूम मुझसे कुछ चिपा रही हैं तो यह सुनकर निहाथा होाँ से चली जाते है फिर सेंग ऑफिस में शिफ्ट होता है जहां डरन को गॉइश प् फिर जान ओफिस में आता है तो सब उसे congratulate करते है फिर एमरे जान को वहाँ से लेकर चला जाता है फिर सीन सनिम और लाला पर shift होता है जहां सनिम लाला से कहती है जान को ये गित से जलन होती है उन्होंने मुझे जॉब छोड़ने के लिए कहा तो ये गित ये बात सुन रहा होत है तो सनिम कहती है मैंने उन से कहा है कि अगर मुझे कुछ गलत लगा तो मैं खुद ही तुरंत ये जॉब छोड़ दूँगी इतने में ये गित अंदर आ जाता है और सनिम को congratulate करता है फिर ये गित कहता है पोलेंड जा रही है तो ये सुनकर सनिम को बहुत ही खुशी होती ह इतने में ही डेरन वहां आती है और कहती है प्लीज सनिम लायला येगित एजनसी में चलो मुझे cooking book पर कुछ discuss करना है तो सब ये सुनकर एजनसी में चले जाते है फिर जान और सनिम जैसे ही main department में आते है वैसे ही सब employees पटा के फोड़ कर केक लाकर जान और सनिम को surprise देते है तो ये देखकर जान और सनिम बहुत ही खुश हो जाते है और केक कट करते है फिर सारे employees जान को सनिम को किस करने के लिए कहते है तो जान सनिम को किस कर लेता है पर हुमा और येगित कोईन सबसे बहुत ही तकलिफ होती है तो सनिम कहती है क्या हम मिस हुमा से बात कर ले जान त तो सनिम कहती है कोई बात नहीं जान हम उन्हें मना लेंगे फिर सेन एमरे और लाइला पर शिफ्ट होता है जहां एमरे लाइला को I love you कहता है तो लाइला को मज़ा जाता है फिर लाइला एमरे से कहती है मैंने मॉम डेट को बता दिया कि मेरा और असमान का ब्रिक अप हो गया तैयारियों करने चली जाती है तो जान से कहता है कोई बात नहीं मैं मेरे मेरी फैमली को लेकर आता हूँ ऐसा करके जान वहां चला जाता है फेस इन असोसियेशन की पार्टी में शिफ्ट होता है जहां मुझा से कहता है देखो अगर गुलीज यहां आ गई तो समझो कि उसने मेरी डेट का प्रोपोजल स्विकार कर लिया है इसा किकर मुझा केंदल आनी चला जाता है इतने में ही मेली हाथ वहां आती है और संइम से कहता है तुम्हारा अंकल भी तुम्हारी शादी में आने वाला है पर वो हो तो बहुत ही सेलफिश आदम है इतने kept ही वहां आकर कहती है वह ह uwं मारा है उसके लिए यह जगह ठीक कहा है तो सरहां करती है माँ वू मेरी शासुमा है आप कुछ उल्टा धमत करना तो मेली हाथ केती है मेकी बे यही मुका है तो मुस औरत से अपना बदला ले लेना इतने में ही ओस्मान वहाँ आता है और लायला से कहता है लायला मुझे एक ओफर मिला है आस्ट्रेलिया में एड करने का इसलिए मैं जा रहा हूँ तुम अपना खयाल रखना साथ खुश रहो तो लायला कहती है उस्मान क्या हम अभी वी दोस्त है थो ऊस्मान क्या हालायला हम हमेशा दोस्तरह. आगे क्या होगा क्या उस्मान सच में शहर छोड़कर चला जाएगा, आगे क्या होगा, जानने के लिए बने हैं, ये मेरे चैनल दिवाने ही हम पर, जल मलाकात होगी अगले एपिसोड में अल्विता दिवानों जल्द मलाकात होगी अगले एपिजोड में